चार दोस्तों स्वागत है आप सभी का और आज हम करेंगे मैं आपको एक टेस्ट लेता हूँ तो आपके तीस में से तीस नमबर आना चाहिए ठीक है कम समय में हम एक बार सेट कंप्लिट करेंगे ठीक है जो नया है चेनल को सब्सक्राइब कर दीजेगा बेल आइकोन को प्रेश कर दीजेगा और अगर हमसे जुड़ोना चाहते हैं तो इस नमबर पर वोट्सप कर दीजेगा CG BSC Nursing के लिए Very IMP Question वोट्सप कर देना इस नमबर पर और जिनको 2000 Very IMP Question लेना है वो ले सकते हैं 99 रुपए में आपको 2000 Most IMP Question मिल रहे हैं तो जिनको लेना है वो ले सकते हैं 36 गड़ BSC Nursing के लिए और Free Class के लिए हमें मेसेज कर सकते हैं चलिए पहला Question को आपका आंसर Copy Payne लेकर लिखना है और Comment करके बताना है ठीक है मैं इसका आंसर आपको इसके बाल बता हमाँ ठीक है चलिए पहला का लगा लिए आपने दूसरा Question चलिए तीसरा Question का आंसर जो था Question फोर्थ नमबर का पांचवा कंड्रा एक सरचना है जो किसको जोड़ेगी डेजमोसों रुपांद्रण है किसका आपको यह मैंने पेपर करवा रखा इसलिए मैं आपको खाली Question ही बोल रहा हूं है आंसर आप लगाना है इस तन गरंतियां कहा रुपांद्रत होती है एक सामानी मनुष्य के लिए लगबग क्या आवशक है जिनको प्रेक्टिस से लेना है समय से पहले ले लिजेगा जिस प्रकार हाइड्रोक्लोरिक अमने पेपसिनों जेन से ठीक उसी प्रकार कोलेस्ट्राइल का निर्मान किसके दुवारा होगा किस एक जोड़े के दोनों परिभाशिक शब्द एकी चीज को प्रदर्शित करें सोडियम और पोडिशम आयरन का उशोशन क्या होगा बोमेस केपसुल की गोहां में जो द्रव एकटा होता है उसे क्या कहते है मस्तिक्षी की गोहां को इस्तारांधित करने वाली कोशिक आई को क्या कहते है कौन सी स्राजना के वाल इस्तिनधारियों के मस्तिक्ष में विशेशत तोर पर पाई जाई माईलीन पर तक इसको ठाकेगी चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना और अभी तक 3000 लोगों ने प्रेक्टिसेट मंगवा लिए हैं जिनको मंगवाना है वो मेसेज कर देना ठीक है एक बार डेमो जरूर देखे प्रेक्टिसेट का फ्री में ठीक है चली कपाल दंद्रिकाओं में से कौन सी प्रेक्ट नहीं है चली मनिश में ऐसी कौन सी कोशिका परते हैं जो बार बार विगटित होती है बार बार बन जाती है आंतर करण में आरगन आप कोरटाई जो रोम कोशिकाओं का वहन करती है लाइसोजाइम कहाँ पर पाये जाएं करण इस्तियाइन का स्किस में रुपांतरित होगी रक्त चाप किस से नियंतरित होगा पित पिंड के अनुरक्षन के लिए कौन सा हार्मोन जिम्मेदार है एमनी ओसेंटिस में विश्लेशन किया जाता है शुक्राणों के अगर पिंड का निर्मा कहा होता है शुक्राणों के अगर पिंड का निर्मा विज्ञान जो पैतरिता का वातावरण से सहलगन करता है मनुष्य में लिंग सहल अगनता की वंशानुबती मुख्यता किसमें होगी क्लाइन फेल्डर सिंड्रोम के गुंड सुत्रों का क्रम बताई कौन सा केवल आरेने में पाया जाएका लेकिन डी एने में नहीं मेंगोलिज्म को आप क्या कहते हैं यह आपके तीस में से आपके कितने आए कमेंड करके बताना मैं आपको इसके आंसर अभी बता रहा हूं ठीक है इससे पहले मैं आपको डेमो दिखा देता हूं जो प्रेक्टिस सेड बना रखे हैं यह चत्तिस गर्डबी एससे के लिए आपको प्रेक्टिस सेड मिलेंगे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चोदा, फंदरा, सोला, सतरा, ठारा, गुनिस, बिस, बिस सेड मिलेंगे इसके बाद आपको यह अरीहंत्र के क्योशन मिलेंगे, केमेस्ट्र में बता देता हूं खुल जाएगे तो ठीक है यह अरिहंत के question भी मिलेंगे अरिहंत की book के ठीक है और यह 20 state है यह भी मिलेंगे ठीक है यह दुसरा state खोल लेते हैं question कैसे मिलेंगे यह आपको जो state बना रहे हैं यह question की नीचे answer मिलेंगे ठीक है इस question की नीचे यह पहला question इसकी नीचे answer answer ठीक है यह इस तरह से आपको 2000 question मिलेंगे बेरिया यह भी तो जिनको मंगाना है समय से पहले मंगवाली जीज़ेगा ठीक है इस number पर message करके अब आप copy pen में देखना कौन-कौन सा आपका सही निकला ठी कि देखते हैं आपके कितने number आने केसी तयारी पहले question का answer आगया है होगा आपका पहले का जो answer है एक second प्रोपी pen ले लो और जो मैंने लगा है उसके उपर right लगाते जाना ठीक है चलिए पहले का answer आचुका है आपका पहले का आचुका है आपका B वाला दूसरे का आचुका है आपका B वाला तिसरे का आचुका है आपका D वाला फोर्थ नंबर का आचुका है आपका D वाला पांचवे नंबर का आचुका है आपका C वाला छटे नंबर का आचुका है आपका C वाला साथ नंबर का जो है वो है आपका A वाला आटवे नंबर का जो है वो है आपका C वाला नोवे नंबर का है वो है आपका B जिस परका हेड्रोक्लोरिक अमने नोवे का आपका B दस नंबर का है आपका जो अंसर हो जाएगा वो आपका B वाला हो जाएगा 11 नमबर का क्या आजाएगा 11 नमबर का जो आजाएगा वो आपका आजाएगा D वाला 12 का भी आजाएगा आपका D वाला 13 पर चले आते हैं वो में स्केप्सूल जो आजाएगा वो आपका A वाला आजाएगा 14 नमबर पर आजाते हैं चौदा का आपका A वाला आजाएगा पंदरा पर आजाते हैं पंदरा का आजाएगा आपका B वाला सोला पर आजाते हैं सोला का आजाएगा आपका B वाला सत्रा पर आजाते हैं सत्रा वाला वो आजाएगा आपका B अठ्ठारा पर आते हैं 18 पर आपका आजाएगा A 19 पर आते हैं तो 19 पर आजाएगा आपका B 20 पर आते हैं तो 20 पर जो आजाएगा आपका A वाल 21 पर जाते हैं 21 का आजाएगा आपका C वाल 22 पर जाते हैं तो 22 का आजाएगा आपका C वाल 23 पर जाते हैं 23 का जो आजाएगा आपका C वाला 24 पर हम चले जाते हैं 24 का जो आजाएगा आपका C वाला 27 है 24 के बार 25 पर हम जाते हैं तो 25 का जो आजाएगा आपका कौन सा आजाएगा 25 का जो आजाएगा वो गोल जी कोई आजाएगा B वाला आजाएगा 26 पर जाते हैं तो वो आजाएगा आपका B वाला आजाएगा जीन पर इसे 27 पर अगर हम जाते हैं तो वो आजाएगा A वाला और 28 पर अगर हम जाते हैं तो वो आजाएगा आपका B वाला और 29 पर जाते हैं तो वो आजाएगा आपका डी और लास्ट हैं 30 और आप कमेंट करके बताना कि आपको वीडियो कैसा लगा और 30 में से आपके कितने नंबर आए और जिनको प्रेक्टिस सेट लेना है ठीक है जिनको प्रेक्टिस सेट लेना है वो समय से पहले ले लेना और आ आपके कितने नंबर आए कमेंट करके ज़रू बताएं जिनको डेली फ्रेक लास में जुनना है वाटसप कर सकते हैं